Hey, welcome back. I am Dharmendra sir from D S L English, Doctor Mukherjee, New Delhi. मेरे प्यारे दोस्त, मैं एक बात आपसे कहना चाहूंगा आज आज और अभी, अगर English सीखने और सिखाने का तरीका सही हो, अगर आप सही तरीके से सीखते हो और सिखाने वाला अगर टीचर सही हो तो English सीखने में देर नहीं लगता। और आज वही तरीका दे रहा हूं, सबसे आसान। हम लोग हिंदी में बोलते हैं बहुत आसान चीज, English में बोलते हैं, आप बोलते हो, मैं बोलता हूं, पूरा दुनिया बोलता है। बोलो लाफ का मतलब हंसना हर किताब में लिखा होता है, लेकिन आज काटना है। लाफ का मतलब हंसना नहीं होता, लाफ मतलब हंसना नहीं, तो क्या होता है सर, क्या कॉन्सेप्ट है? तो लाफ का मतलब हंसो। क्यों? अब बताता हूं आपको बहुत राज की बात, एक एक चीज सिखाऊंगा, ये पूरा वीडियो ना अंत तक देखना। अगर English आज तक नहीं सीख पाए, अगर आज तक आपके पास कमी है English की, लिखने में, बोलने में, मीडियम चेंज करने में, राइटिंग स्किल्स में, बेसिक सीखने में, तो आज के बाद English कहीं मत कहना कि कमजोर है। आज से इस वीडियो से लगातार चार वीडियो बनाऊंगा, part one, part two, part three, part four. Seriously रूप से दिल से बोल रहा हूं, लगातार देखना, ये चारों वीडियो में English आपको सिखा दूंगा। पहला कहा लाफ होता क्या, देखो डिक्शनरी में बहुत सारे वर्ब हैं, उन सारे वर्ब को हम निश्चित वर्ब कहते हैं, अंग्रेजी में फाइनाइट कहते हैं। अंग्रेजी छोड़ो, हिंदी में बोलते हैं निश्चित वर्ब। और जो निश्चित होता है ना, वो मीनिंग भी निश्चित देगा। जैसे मैंने कहा जाओ, तो हमने बोला गो, तो गो जो है ना अपने आप में एक कंप्लीट वर्ड है, कंप्लीट शब्द है। उस कंप्लीट शब्द को निश्चित शब्द कहा जाता है। याद रहेगा, हमने कहा सिखाने वाला सही हो और सीखने वाला तुम्हारे जैसा हो तो English आसान हो जाएगा। जैसे लाफ, हंसना नहीं, हंसना गलत है, ये गलत है, ये सही बताऊंगा सही क्या है। तो हंस, लाफ मतलब हंसो, लाफ हंसो, गो जाओ, प्ले खेलो, खेलना नहीं। किताब काट दो, मैं हमेशा रिसर्च करता हूं, किताब काट दो। रीड मतलब पढ़ना नहीं, गो मतलब जाना नहीं, ये कंप्लीट नहीं इनकम्प्लीट है। ये जो प्ले है लाफ, ये लाफ अंग्रेजी में कंप्लीट है और हिंदी में हंसना इनकम्प्लीट है। जैसे मैं कहूं कि मैं हंसना, मैं हंसना चाहता हूं, मैं हंसना जानता हूं, तो क्या लाफ लगेगा? नहीं, उसमें प्रेपोजिशन जोड़ना पड़ेगा। अभी आता हूं, धैर्य रखो, पूरा वीडियो पेशेंस से देखो, आराम से देखो। नहीं है कॉपी कलम तो वीडियो रोक के कॉपी कलम ले लो और कॉपी कलम लेके पूरा बारीकी से पढ़ो। आज सिखाने के मूड में मेरे दोस्त, अगर सीखने के मूड में तो बैठे रहो। हमने कहा हंसो, खेलो, पढ़ो, गो, किसका मतलब सब लिख के दे दिया हूं ताकि अब मत कहना। लाफ, हंसो। आज क्या पढ़ना है? डिक्शनरी के सारे वर्ब क्या बोलेंगे? निश्चित वर्ब, अंग्रेजी में फाइनाइट वर्ब, वो सब का हिंदी होता है हंसो, प्ले मतलब खेलो, रीड मतलब पढ़ो, गो मतलब जाओ। आगे देखो क्या माल, बस सुनते रहो। कम कम आना नहीं, आओ। ड्रिंक मतलब पीना नहीं, पियो, ड्रिंक, ड्रिंक it, पियो। प्ले प्ले फुटबॉल, फुटबॉल खेलो, प्ले क्रिकेट, क्रिकेट खेलो, कम here, यहाँ आओ, यहाँ आना नहीं, कम here, यहाँ आना, गो there, वहां जाओ, आदेश है ये, इसे इंपरेटिव बोलते हैं। आऊंगा सब सब सिखाऊंगा चार दिन में। देखो अगर तरीका सही हो बेटा तो बहुत जल्द English सीख सकते हैं। तरीका सही हो, सिखाने वाला सही हो, सीखने वाला सही हो तो English बहुत आसान होगा। एग्जाम तो हलवा करा दूंगा मैं आपको। अगला पॉइंट हो क्या कहता है, हमने कहा गो मतलब जाओ, जाना नहीं बोलना। सिट मतलब बैठो, बैठना नहीं बोलना। ड्रिंक मतलब पियो, पीना नहीं बोलना। अब इसको सीखे कैसे, बारीकी क्या है, तो फिर से बताऊं, डिक्शनरी के सारे वर्ब को आज के बाद बोलना निश्चित वर्ब, और निश्चित का मतलब एक सेंटेंस का निर्माण करता है, उस शब्द को हम निश्चित वर्ब कहते हैं। आज के बाद कोई भी वर्ब याद करना, गो जाओ, सिट बैठो, सिट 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 बैठो बैठो बैठो, है ना, कम कम कम, आओ आओ आओ, कम कम कम, आओ आओ आओ, गो गो जाओ जाओ, है ना, कम कम, इस तरह से आपको laugh laugh, drink it drink it drink it, इसे पियो इसे पियो, इस तरह से बोलते हैं। अब यहाँ पे बारीकी से देखते हैं, अब जाना का English क्या है। अगर बोलते हो जाना तो जाना क्या, तो ध्यान देना टू प्लस गो, यानी प्रेपोजिशन टू लगाते हो तो बनता है टू गो। इस टू गो का मतलब होता है जाना, टू लगाते हैं तब होता है जाना, टू गो। जैसे आना का अंग्रेजी क्या होगा भाई, तो टू कम, आना का मतलब टू कम। अब टू लगाया तब हुआ जाना, क्योंकि जाना, आना, खाना, पीना, खेलना, कूदना, ये सब जो वर्ब है, इस वर्ब को हम इनफाइनाइट कहते हैं, अनिश्चित कहते हैं। यह निश्चित नहीं है, अनिश्चित वर्ब, निश्चित नहीं, अनिश्चित वर्ब। तो जब अनिश्चित है तो इसको निश्चित करने के लिए टू का प्रयोग लगाया जाता है, जैसे टू कम आना, टू कम। अब देखो सेंटेंस में बताता हूं तब हुआ। हमने कहा मुझे जाना है, मुझे दौड़ना है कि नहीं, जाना है, दौड़ना है, अंग्रेजी बोलना है, खाना है, दिखा सबको। तो जहां जहां ना लगा रहेगा, जहां जहां ना लगा रहेगा वहां वहां टू का प्रयोग करना होगा। यहां पे जाना का टू गो, दौड़ना का टू रन, बोलना का टू स्पीक, खाना का टू ईट, नहीं है कि आता है ना। तो देखो मुझे जाना है, I have to go, मुझे दौड़ना है, I have to run, मुझे अंग्रेजी बोलना है, I have to speak English, उसे सेब खाना है, he has to eat an apple. देखो यहाँ पे सब क्या बोला, मुझे जाना है, to go, I have to go, I have to go, दिख रहा है सबको, I have to go, मुझे जाना है। तो यहाँ जो ना लगा है ना, फिर समझ लो कि डिक्शनरी में दो तरह के वर्ब होते हैं। एक वर्ब होते हैं गो, इस गो का मतलब होता है जाओ, क्या होता है बेटा, जाओ, और टू लगा दिया, टू प्लस गो तो हो गया जाना। यानी जहां भी आपको ना बोलना होगा वहां टू लगाना पड़ेगा, जहां पे ना नहीं बोलना होगा, जाओ बोलना होगा, वहां पे गो बोलना होगा। जैसे गो, गो there, वहां जाओ, गो there वहां जाओ। और I have to go, मुझे, I have to go there, मुझे वहां जाना है, I have to go there, मुझे वहां जाना है, I have to go there, मुझे वहां जाना है, मुझे दौड़ना है, I have to run, I have to run. और देखो, और देखो आप, हमने कहा मुझे अंग्रेजी बोलना ना है ना, बस ना पे फोकस करो, मुझे अंग्रेजी सिखाना है। I have to make you learn English, मुझे आपको अंग्रेजी सिखाना है। I have to make you learn English. तो जहां भी होगा I have to speak, देखो बोलना, टू आया कि नहीं आप सीखो, जड़ सीखो। क्या कहा, सिखाने वाला सही, सीखने वाला तो अंग्रेजी आ जाएगा। तो जहां भी ना आ जाएगा ना, हिंदी समझो ना ने नी, जहां भी आएगा वहां टू प्लस we one का प्रयोग करना पड़ेगा। अब समझा मुद्दा आया, जहां भी ना ने नी के साथ आएगा टू प्लस we one. जैसे देखो बोलना, सेब खाना, खाना आया कि नहीं आया, तो he has to eat an apple, he has to eat an apple, to eat an apple, दिखा सबको। और देखो जितना बड़ा सेंटेंस ले लो, मुझे अंग्रेजी बोलना है, have to speak English, उसे खाना है क्या, और बड़ा ले लो, उसे क्रिकेट खेलने जाना है, एक है ना यहाँ पे, तो यहां हो जाएगा टू प्ले, ये है जाना, टू गो, तो दो तरह वर्ब आ गया ना, पढ़ने जाना, पढ़ने जाना, दो बार to, to read, to go. देखिए बोलना, सीखने जाना, देखो बोलना, सीखने जाना, तीन बार टू आएगा, यहां भी टू आएगा, यहां भी टू आएगा, यहां भी टू आएगा, तीन बार to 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 आएगा, तब सेंटेंस बनेगा। अंग्रेजी बहुत आसान है, हमारे बिहार के, यू पी के, हरियाणा के, पंजाब के, उत्तर प्रदेश के, झारखंड के, छत्तीसगढ़ के, एम पी के, ये पूरे हिंदुस्तान में अंग्रेजी सीखने की ललक है बच्चों में, लेकिन बच्चे बढ़िया सीख नहीं पाते। वजह क्या है? वजह यह है कि उनको सही से टीचर, सही गाइडलाइन नहीं मिल पाता। तो हमने एक एक प्लान बनाया कि आपको एक चार पांच दस वीडियो का सीरीज दे रहा हूं। ये पहला वीडियो है, ये पार्ट वन है, पहला वीडियो, ये पहला वीडियो है अंग्रेजी सिखाने वाली पहली वीडियो है, English सिखाने वाली पहली क्लास है, English सिखाने वाली पहली क्लास। और पहली क्लास से ही अंग्रेजी बोलना शुरू करें, अंग्रेजी सिखाने वाली पहली क्लास से ही अंग्रेजी बोलना शुरू करें, आज से ही बोलना शुरू करें और अभी से लिखना शुरू करें। अगर नहीं आता तो कमेंट करें मुझे। आपसे बात कर रहा हूं, आपने अभी तक लाइक भी नहीं किया है, आपने शेयर भी नहीं किया है, दोस्तों के साथ मिल करके पढ़िए और देखिए आपको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है, सीख रहे नहीं सीख रहे हैं। पहली क्लास से ही, आज से ही, आज से सीखो। मुझसे क्रिकेट खेलने जाना, हमने क्या कहा, ने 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 ने, दो बार ना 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 है कि नहीं है, तो नाना है तो तीनों बार में टू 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 आएगा, यहां भी टू टू आएगा, यहां भी टू टू आएगा। English कैसे नहीं सीखोगे? अब देखो यहां पे बात कर रहा हूं, उसे क्रिकेट खेलने जाना है, he has to go to play to cricket. English का एक नियम है बेटा कि सबसे पहले होता है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद हम लोग लगाते हैं वर्ब को, और वर्ब जो मेन वर्ब होता है उसे कहते हैं जाना है। उसके बाद जो भी नंबर में आ जाए, एक दो तीन, देखो एक दो तीन, तो he has to play cricket. देख रहे हो, मुझे अंग्रेजी पढ़ने जाना है तो मुझे हो गया एक नंबर सब्जेक्ट, ये हो गया जाना दो नंबर, पढ़ना तीन नंबर, अंग्रेजी चार नंबर हो गया। देखो क्या लिखा, I have to go to read English, तो टू गो जाना, टू रीड पढ़ना, दो वर्ब आया, English चार नंबर आगे आ गया। तो English बहुत आसान है, नंबरिंग से पढ़ो बहुत आसान। देखिए मिल गया सब्जेक्ट, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर। अब देखो बोल के English कितना आसान है। मुझे अंग्रेजी बोलना सीखने जाना है, अब जाना है, अब कहोगे दिमाग में सर have to क्यों लगा दिया, तो बताऊंगा। Have to इसलिए लगता है कि जब कोई चीज मजबूरी होता है, जब कोई चीज कंपल्सन होता है, जैसे अंग्रेजी सीखने जाना है, मुझे पढ़ना है, मुझे लिखना है, मुझे खेलना है, मुझे दौड़ना है, तो जहां पे जरूरी होना, कंपल्सन होना, वहां पे हम लोग हैज have का प्रयोग करते हैं बेटा। ये एक नया कॉन्सेप्ट दूंगा आपको कि सब्जेक्ट के बाद हैज have लगाते हैं और इसके बाद ना है आता है तो टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं। ये सब सिखाऊंगा, लेकिन अभी आपको क्या सिखाया कि वर्ब दो तरह का, गो एक पूरा वर्ब है, कंप्लीट वर्ब है, तो गो मतलब जाना नहीं, जाओ, ईट मतलब खाना नहीं, खाओ। अब सीख जाओ अंग्रेजी, यानी एक एक शब्द का अंग्रेजी होगा, एक एक शब्द आप बोल पाओगे अंग्रेजी, एक एक शब्द लिख पाओगे अंग्रेजी, एक एक शब्द सोच पाओगे अंग्रेजी। ये पहला वीडियो है, कल दूसरा दूंगा, तीसरा दूंगा और दस पंद्रह क्लास में सिखा दूंगा अंग्रेजी। घर बैठे जहां भी हो ना, आज English बोलना शुरू करो। English सिखाने वाली पहली क्लास, English सिखाने वाली पहली क्लास है, तो हमने बोला he has to, देखो क्या बोला, I have to go to learn learn to speak English, I have to go to learn to speak English. देखो जितना बार आया बच्चा डरता है कि टू लगाऊं कि ना लगाऊं, बच्चा घबराता है टू लगाऊं कि ना लगाऊं, जितनी बार टू लगाओ सब सही होगा, सब सही होगा, सब सही होगा। इसे कहते हैं कंप्लीट वर्ब और incomplete verb, finite verb, infinite verb. इसको देखने के लिए अगला वीडियो जरूर देखना, इसको देखने के लिए अगला वीडियो जरूर देखना, क्योंकि अंग्रेजी सिखाने वाली पहली क्लास है, English सिखाने वाली पहली क्लास है, ये पहली क्लास को मिस मत करना। English सिखाने वाली पहली क्लास है, इसको मिस मत करना और दोस्तों के साथ शेयर करो, पचास लोगों से पूछो, ये सही तरीका है। हमने फिर सुन लो, English में दो तरह के वर्ब, एक निश्चित एक अनिश्चित, एक फाइनाइट एक इनफाइनाइट। डिक्शनरी के सारे वर्ब मेन वर्ब होते हैं, वो मेन सेंटेंस के जैसा काम करते हैं, आदेश देते हैं वो, और उसके साथ टू लगाते हैं तो इनकम्प्लीट हो जाता है। जैसे मुझे जाना है, I have to go, to go, to go, ये टू लगाना पड़ेगा। जहां भी नानी नहीं आएगा टू लगाना पड़ेगा, नानी नहीं होगा टू नहीं आएगा। जाओ खाओ पियो, ये कंप्लीट हो जाता है। इसको आप देखो और देख के मुझे बताना, कमेंट करो नीचे, मुझे कमेंट करो, सीखे नहीं सीखे। चार दस वीडियो दूंगा, दस पंद्रह वीडियो दूंगा, ये दस पंद्रह वीडियो में आप सीख जाओ English. ये पहली क्लास है, यहां सीखो। कल मिलता हूं आपसे एक नए क्लास में। जय हिंद, जय भारत।